हेलो एवरीवन, यह वीडियो किसी तरह के एंटरटेनमेंट के लिए नहीं है, यह सिर्फ आपके बुद्धि विकास के लिए है जो एक महिला के संघर्ष और बलिदान के ऊपर बेस्ड है। तो आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आपने सही सुना है कि हर एक इंसान की सफलता के पीछे एक औरत का हाथ जरूर होता है। अगर औरत का त्याग और सहयोग ना हो तो शायद वह व्यक्ति महान ही ना बन पाता। इसलिए आज एक ऐसे ही त्याग और समर्पण की मूर्ति के बारे में बात करने वाला हूं जिनके महान बलिदान ने एक ऐसे विश्वरत्न को दिया जिन्हें दुनिया बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के नाम से जानती है। जी हाँ दोस्तों, उस त्याग और समर्पण की मूर्ति का नाम है ramabai ambedkar, जो बाबा साहब की पत्नी थी। और आज हम उन्हीं ramabai ambedkar के बारे में कुछ फैक्ट जानेंगे जिनको शायद ही आप जानते हो कि किस तरह एक औरत का रोल एक आदमी के जीवन पर असर करता है। इस वीडियो के जरिए आपको एक औरत के संघर्षों के बारे में पता चलने वाला है। इसके लिए आपसे मेरा निवेदन है कि प्लीज़ आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर अभी नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम Alok Dinkar है और मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। और हम बात कर रहे हैं ramabai के जीवन में घटी उन सभी महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में जो उन्हें पूजनीय बनाती हैं। दोस्तों, ramabai का जन्म महाराष्ट्र के दापोली के निकट वड़ंद गांव में सात फरवरी अठारह सौ अट्ठानवे में हुआ था। ramabai के बचपन का नाम रामी था। इनके पिताजी का नाम भीकू धोत्रे और मां का नाम रुक्मणी था। ramabai की तीन बहनें और एक छोटा भाई शंकर था। बचपन में ही माता पिता की मौत हो जाने के कारण ramabai और उनके भाई बहन अपने मामा और चाचा के साथ बम्बई में भायखला आकर रहने लगे थे। अप्रैल उन्नीस सौ छह में ramabai का विवाह भीमराव अंबेडकर से हुआ। विवाह के समय ramabai की उम्र मात्र नौ साल की थी और भीमराव की उम्र चौदह साल की थी। ऐसा इसलिए क्योंकि उन दिनों भारत में बाल विवाह का प्रचलन था। उस समय भीमराव दसवीं कक्षा में पढ़ रहे थे, जबकि ramabai बिल्कुल अनपढ़ थीं। लेकिन शादी के बाद भीमराव ने उन्हें साधारण पढ़ना लिखना सिखा दिया था, जिससे वह अपने हस्ताक्षर कर लेती थी। डॉक्टर अंबेडकर ramabai को प्यार से रामू कहते थे, जबकि ramabai बाबा साहब को साहब कहा करती थी। एक ऐसा दौर आया ramabai की ज़िंदगी में जब डॉक्टर अंबेडकर उन्नीस सौ बीस में दूसरी बार अध्ययन के लिए इंग्लैंड गए। जाने के पहले उन्होंने ramabai को घर खर्च चलाने के लिए जो रकम दी थी वह बहुत ही कम थी और बहुत जल्द खर्च हो गई। उसके बाद जब ramabai को घर खर्च चलाना मुश्किल हो गया तो वह दिन भर मजदूरी करने के बाद शाम को वह घर से तीन से चार किलोमीटर दूर जाकर गोबर बिनकर लाती थी। गोबर से वह कंडे थापती और फिर उसे वह बेच आती। पास पड़ोस की औरतें टोकती कि बैरिस्टर की पत्नी होते हुए भी वह सिर पर गोबर ढोती है। इस पर mata ramabai ने दिल को छू लेने वाला जवाब दिया कि घर का काम करने में किस बात की लज्जा, उनके इस बात से पता चलता है कि ramabai एक सीधी साधी और जिम्मेदार स्त्री थी। पति की सेवा करना वह अपना धर्म समझती थी। mata ramabai घर का खर्च चलाकर कुछ पैसा जमा भी करती थी, क्योंकि उन्हें मालूम था कि बाबा साहब को उच्च शिक्षा के लिए पैसों की ज़रूरत होती है। इस तरह से डॉक्टर अंबेडकर उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ तेईस तक करीब नौ साल विदेश में रहे थे। दोस्तों, ramabai और भीमराव अंबेडकर की वर्ष उन्नीस सौ चौबीस तक पांच संतानें हुई थीं, जिसमें बड़े पुत्र यशवंत राव का जन्म बारह दिसंबर उन्नीस सौ बारह में हुआ था। उस समय भीमराव अंबेडकर परिवार के साथ मुंबई के पाए बावड़ी परेल बी I T चाल में रहते थे। साथियों, सबसे ज़्यादा दुख की बात तो यह हुई कि बाबा साहब और mata ramabai के पांच बच्चे हुए, जिसमें चार बच्चों ने बहुत ही कम समय में इस दुनिया को अलविदा कह दिया, जिसमें बड़े बेटे यशवंत राव अंबेडकर ही सिर्फ जिंदा रहे, जिन्हें लोग भैया साहब कहते थे। बाकी चार बच्चे गंगाधर, रमेश, इंदु और राजरत्न बहुत ही कम उम्र में इस दुनिया को छोड़ दिए। दोस्तों, जब उनके दूसरे बेटे गंगाधर की मौत हुई तो उस घटना का जिक्र करते हुए डॉक्टर अंबेडकर अपने एक मित्र से कहते हैं कि ठीक से इलाज ना हो पाने के कारण जब गंगाधर की मौत हुई तो उसकी मृत शरीर को ढकने के लिए गली के लोगों ने नया कपड़ा लाने को कहा, मगर उनके पास उतने पैसे नहीं थे। तब रमा ने अपनी साड़ी से कपड़ा फाड़ दिया और वही कपड़ा मृत देह को ढककर लोग शमशान घाट ले गए और उस पार्थिव शरीर को दफना आए थे। इतना सब कुछ हो जाने के बाद उनका इकलौता बेटा यशवंत ही था, परंतु उसका भी स्वास्थ्य खराब रहता था। mata ramabai यशवंत की बीमारी के कारण हमेशा चिंता में रहती थी, लेकिन फिर भी इस बात का पूरा ध्यान रखती थी कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के कार्यों में किसी भी तरह की कोई परेशानी ना आए और उनकी पढ़ाई में कोई बाधा उत्पन्न ना हो, क्योंकि डॉक्टर अंबेडकर हमेशा ज्ञानार्जन में लीन रहते थे। और mata ramabai इस बात का ध्यान रखती थी कि पति के काम में कोई बाधा ना हो, और वह डॉक्टर अंबेडकर के स्वास्थ्य और सुविधा का पूरा ध्यान रखती थी, क्योंकि ज़्यादातर बाबा साहब पढ़ते समय अंदर से दरवाज़ा बंद कर देते थे। ramabai कई बार ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाती, परंतु दरवाज़ा अंदर से खुलता नहीं था। तब थक हार कर वह लौट जाती। इस चक्कर में वह कई बार भूखे ही रह जाती थी, क्योंकि पति भूखा हो और वह भोजन कर लें, उन्हें यह मंजूर नहीं था, और इस कारण उनका स्वास्थ्य भी बिगड़ता जा रहा था। उल्टा वह पति की व्यस्तता और सुरक्षा के लिए बेहद चिंतित रहती थी। कभी-कभी वे उन लोगों को भी डांट देती थी जो साहब को उनके आराम के समय में मिलने आते थे, जबकि उन्हें अपने स्वास्थ्य की उतनी चिंता नहीं होती थी जितनी कि पति को घर में आराम पहुंचाने की।
दूसरी ओर डॉक्टर अंबेडकर अपने कार्यों में अत्यधिक व्यस्त रहने के कारण ramabai और घर पर ठीक से ध्यान नहीं दे पा रहे थे। एक दिन उनके पारिवारिक मित्र से ramabai ने अपना दुखड़ा कह सुनाया कि मैं कई महीनों से बीमार हूँ, डॉक्टर साहब को मेरी हालचाल पूछने की फुर्सत नहीं है। वे हाई कोर्ट जाते समय केवल दरवाजे के पास खड़े होकर मेरे स्वास्थ्य के संबंध में पूछते हैं और वहीं से चले जाते हैं। क्या यही पति कर्तव्य है? पत्नी की भी कुछ आशाएं होती हैं। उनके ऐसे व्यवहार से मेरा मन बड़ा दुखी होता है। आप ही बताएं, इस प्रकार से मेरा स्वास्थ्य कैसे ठीक रह सकता है? जब बाबा साहब के मित्र ने उनसे यह बात बताई तो उन्हें बड़ा दुख हुआ। अपनी किताब से ध्यान हटाते हुए बाबा साहब ने कहा, रमा के इलाज के लिए मैंने अच्छे डॉक्टरों और दवा की व्यवस्था की है। दवा आदि देने के लिए उनके पास उनका लड़का, मेरा भतीजा, उनका अपना भाई भी है। फिर भी वह चाहती हैं कि मैं उनके पास बैठा रहूं। यह कैसे संभव है? मेरी पत्नी के बीमारी के अलावा इस देश के सात करोड़ अछूत मूल निवासी हैं जो उनसे भी ज़्यादा सदियों से बीमार हैं। वे अनाथ और असहाय हैं, उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है। मुझे रमा के साथ साथ इन सात करोड़ अछूतों की भी चिंता है। रमा को इस बात का ध्यान होना चाहिए। यह कहते कहते बाबा साहब का गला भर आया था। इस तरह ramabai काफ़ी लंबे समय तक बीमार रहीं और अंततः सत्ताईस मई उन्नीस सौ पैंतीस को जब बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कोर्ट से लौटे तो ramabai ने इशारों से बाबा साहब को अपने पास बुलाया और हाथों में हाथ लेकर कहा कि देखो, आप मुझे वचन दो कि मेरे मरने के बाद आप हताश नहीं होंगे। हमारे बच्चे तो जिंदा नहीं रह सके, लेकिन समाज ही अपना बच्चा है। मुझे वचन दो कि आप उन्हें ब्राह्मणी व्यवस्था से आज़ाद करेंगे। ऐसा कहकर mata ramabai ने डॉक्टर अंबेडकर को अकेला छोड़ इस दुनिया से विदा हो गई। ramabai की मौत से डॉक्टर अंबेडकर को गहरा आघात लगा। वे बच्चों की तरह उस दिन फूट फूट कर रोए थे। दोस्तों, दिसंबर उन्नीस सौ चालीस में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने एक पुस्तक थॉट्स ऑफ पाकिस्तान लिखी और उस पुस्तक को उन्होंने ramabai को ही भेंट की। भेंट के शब्द कुछ इस प्रकार थे: मैं यह पुस्तक रमा को उसके मन की सात्विकता, मानसिक सद्वृत्ति, सदाचार की पवित्रता और मेरे साथ दुख झेलने में अभाव व परेशानी के दिनों में जबकि हमारा कोई सहायक ना था, अतीव सहनशीलता और सहमति दिखाने की प्रशंसा स्वरूप भेंट करता हूँ। दोस्तों, इन शब्दों से स्पष्ट है कि mata ramabai ने बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का किस प्रकार संकट के दिनों में साथ दिया और बाबा साहब के दिल में उनके लिए कितना सम्मान और प्रेम था। सो दोस्तों, त्याग, समर्पण, बलिदान, निष्ठा और आस्था की ज्योति से परिपूर्ण श्रेष्ठ आदर्श के रूप में उच्च चरित्र परम पूजनीय mata ramabai Ambedkar को मेरा करोड़ों बार नमन। क्या ख्याल है आपका इस अमेजिंग जानकारी के बारे में? कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें ज़रूर दें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए like, share and subscribe. Thank you.